हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल वेद एकेडमी में। आज की वीडियो में हम कक्षा बारह हिंदी विशिष्ट गद्य खंड के अध्याय बाय अध्याय सभी महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लें, ताकि जो भी न्यू अपकमिंग वीडियोस हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँच सकें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला अध्याय आपका भय, जो लिखा है आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। आचार्य रामचंद्र शुक्ल के जीवन परिचय पर हमने एक वीडियो बनाई है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, जाकर आप देख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, भय कायरता या भीरुता को संज्ञा कब प्राप्त करता है? किस प्रकार के भय को आशंका कहा गया है? आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। भय किन किन रूपों में हमारे सामने आता है? भय और आशंका में क्या अंतर है? भय किन किन परिस्थितियों में साध्य का स्वरूप प्राप्त करता है? अध्याय एक है हमारा भय, जो कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने लिखा है। उसके अंतर्गत आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं वो पांच हैं, आपको इन क्वेश्चंस को अच्छी तरीके से प्रिपेयर कर लेना है। अब हम आ जाते हैं अध्याय दो वापसी, जो कि उषा प्रियंवदा जी ने लिखा हुआ है। तो इसका पहला क्वेश्चन है, गजाधर बाबू किस नौकरी से रिटायर हुए थे? गजाधर बाबू के स्वभाव की कोई दो विशेषताएं लिखिए। गजाधर बाबू के कुल कितने बच्चे थे, सभी के नाम लिखिए। घर जाने की खुशी होने के बाद भी गजाधर बाबू का मन क्यों दुखी था? उसके बाद बसंती गजाधर बाबू के किस कथन से रूठ गई थी? गजाधर बाबू दोबारा चीनी मिल में नौकरी पर क्यों गए? वापसी कहानी का उद्देश्य लिखिए। देखिए जो सेकंड चैप्टर है आपका वापसी, उषा प्रियंवदा जी ने लिखा हुआ है, तो उसके ये सात क्वेश्चन है, आप चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें या आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। उसके बाद हमारा अध्याय तीन है नए मेहमान, जो कि उदयशंकर भट्ट ने लिखा है। तो इसका पहला क्वेश्चन है, रेवती अपने घर को जेल खाना क्यों कहती थी? मकान छोटा होने के कारण विश्वनाथ किस बात से आशंकित हैं? नन्हेमल और बाबूलाल किसके घर जाना चाहते थे? नए मेहमान एकांकी के आधार पर महानगरों की आवास की समस्या पर प्रकाश डालिए। रेवती का चरित्र चित्रण कीजिए। ये देखिए क्वेश्चन आपको दो तरीके से आ सकता है, रेवती का चरित्र चित्रण कीजिए या फिर रेवती के चरित्र की कोई दो विशेषताएं लिखिए। उसके बाद आगंतुक के प्रति रेवती के व्यवहार से आप कहाँ तक सहमत हैं? तो ये हमारा चैप्टर है तीन, नए मेहमान, उदयशंकर भट्ट ने लिखा है। उसके आपको ये छः इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, आप इनको प्रॉपर तरीके से नोट डाउन कर लें या फिर आप स्क्रीनशॉट्स भी ले सकते हैं। उसके बाद हम आ जाते हैं अध्याय चार पर। अध्याय चार है हमारा अध्यक्ष महोदय, जो कि शरद जोशी जी ने लिखा है। देखिए शरद जोशी जी के जीवन परिचय भी हमने वीडियो बनाई है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। पहला क्वेश्चन है हमारा, अध्यक्ष को गंभीर किस्म का प्राणी क्यों कहा गया है? अच्छे अध्यक्ष की विशेषताएं लिखिए। या फिर आपको ये क्वेश्चन इस तरीके से भी आ सकता है कि शरद जोशी के अंतर्गत अच्छे अध्यक्ष की कोई चार विशेषताएं लिखिए। रेडीमेड अध्यक्ष किसे कहा जाता है? पेशेवर अध्यक्ष किस प्रकार के वस्त्र पहनते हैं?
अध्याय चार आपका है अध्यक्ष महोदय, जो कि शरद जोशी जी ने लिखा है। इसके आपको ये क्वेश्चन है, आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए या आप नोट डाउन कर लीजिए। उसके बाद अध्याय पाँच आ जाता है हमारा तिमिर गेह में किरण आचरण, जो कि श्याम सुंदर दुबे जी ने लिखा है। इसका पहला क्वेश्चन है, लेखक का बचपन कहाँ गुम हो गया है? घर खुलते ही लेखक को कैसा लगने लगा था? गांव की संध्या में पूजा किन ध्वनियों में प्रकट होती है? उसके बाद गांव के जीवन से गायब हो रही तीन पारंपरिक चीज़ों के नाम लिखिए। लेखक को अपने गांव लौटने पर क्या-क्या परिवर्तन दिखाई दिए? देखिए तिमिर गेह में किरण आचरण, जो कि श्याम सुंदर दुबे जी ने लिखा है, उसके अंतर्गत आपको ये पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिए, आप नोट डाउन कर लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अध्याय सात है हमारा यशोधरा, जो कि डॉक्टर रघुवीर सिंह ने लिखा है। देखिए डॉक्टर रघुवीर सिंह के जीवन परिचय पर हमने एक वीडियो बनाई है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां जाकर आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो पहला क्वेश्चन है हमारा, यशोधरा दुखी क्यों थी? गौतम बुद्ध ने यशोधरा से भिक्षा में क्या मांगा? गौतम कहाँ चले गए थे? यशोधरा मृत्यु को भी आकर्षक क्यों मान रही थी? उसके बाद हमारे क्वेश्चन है, बुद्ध को तपस्विनी यशोधरा के सामने क्यों झुकना पड़ा? हिमालय की छाया में रहकर भी यशोधरा का ताप क्यों नहीं पिघलता है? क्या वियोगी हृदय की ये निश्वासें भी कभी प्यार की ठंडी दुलारी बयार बन सकेंगी? यशोधरा की अनागत पीड़ा को अपने शब्दों में व्यक्त कीजिए। देखिए ये क्वेश्चन आप देख लीजिए। पहला है आपका, यशोधरा क्यों दुखी थी? गौतम बुद्ध ने यशोधरा से भिक्षा में क्या मांगा? गौतम कहाँ चले गए थे? यशोधरा मृत्यु को भी आकर्षक क्यों मान रही थी? बुद्ध को तपस्विनी यशोधरा के आगे झुकना क्यों पड़ा? हिमालय की छाया में रहकर भी यशोधरा का ताप पिघलता क्यों नहीं है? क्या वियोगी हृदय की ये निश्वासें भी कभी प्यार की ठंडी दुलारी बन सकेंगी? यशोधरा की अनागत पीड़ा को अपने शब्दों में लिखिए। देखिए बाकी जो चैप्टर्स थे हटा दिए गए और उसके बाद आपका दस आ जाता है, जो कि है गीता और स्वधर्म आचार्य विनोबा भावे जी ने इसको लिखा है। तो इसका पहला क्वेश्चन है, किसने श्री कृष्ण से अपना सारथ्य स्वीकार कराया? युद्ध में आप्त स्वजन संबंधियों की कितनी पीढ़ियां एकत्र हुई थी? अर्जुन ने अकेले ही किन किन के दांत खट्टे कर दिए थे? अर्जुन को महावीर क्यों कहा गया? युद्ध क्षेत्र में स्वजनों को देखकर अर्जुन के मन में कौन-कौन से भाव उत्पन्न होते हैं? गीता का निष्कर्ष क्या है? I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। एंड तक हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवाद।